नमस्ते दोस्तों, आज हम कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से kuka andolan को करने जा रहे हैं, जो 1840 से 1872 तक हुआ था। kuka andolan की शुरुआत की थी bhagat jawahar mal द्वारा, जिन्हें सेन साहब भी कहते हैं, 1840 में। इस आंदोलन का मुख्यालय था hazara, जो कि पश्चिमी पंजाब का उस समय भाग था। बाद में ये अंग्रेजों के समय उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत का एक भाग हो गया था। इस आंदोलन के अन्य नेता थे बालक सिंह और ram singh kuka। प्रारंभ में ये एक धार्मिक सुधार आंदोलन था, जिसका उद्देश्य sikh dharm में सुधार करना था। इन्होंने सामाजिक सुधारों पर भी बल दिया, जैसे कि जातिगत भेदभाव को दूर करना, नशीली वस्तुओं का सेवन न करना, पर्दा प्रथा का विरोध, अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन और मांस ना खाना। लेकिन अठारह सौ उनचास में सिख साम्राज्य पर अंग्रेजों का कब्जा हो गया था। तब इन्होंने इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य अंग्रेजों को पंजाब से बाहर निकालना और पंजाब पर दोबारा से सिखों की सत्ता स्थापित करना इस आंदोलन का उद्देश्य बना लिया था। इन्होंने अंग्रेजी नियमों, शिक्षा और वस्तुओं का बहिष्कार करना शुरू कर दिया और इन्होंने हाथ से बने कपड़े पहनने की वकालत की। ram singh kuka ने अपने शिष्यों को अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ने का प्रशिक्षण दिया और 1872 में ram singh kuka को गिरफ्तार कर लिया गया और इन्हें rangoon भेज दिया गया। और जो इनके अन्य साथी थे, अन्य विद्रोही थे, उनको पकड़कर उनकी हत्या कर दी गई। 1885 में ram singh kuka की rangoon में ही मृत्यु हो गई थी। बाबा राम सिंह द्वारा ही एक अन्य आंदोलन, जिसे नामधारी आंदोलन था, वो भी चलाया गया था। Thank you friends, I hope ये जानकारी आपको फ़ायदा देगी। Thank you.